नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
चीन में 10 दिन बाद कोरोना से हर दिन होगी पच्चीस हजार से अधिक लोगों की मौत। चीन में कोरोना की नई लहर दुनिया भर के लिए चिंता का विषय बन गई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ साथ कई अन्य देशों ने चीन पर कोविड मामलों की जानकारी छिपाने का आरोप लगाया है। बताया जा रहा है कि चीन सरकार ने कोरोना को लेकर दैनिक मामलों पर डेटा जारी करना बंद कर दिया है। वहीं देश में कोविड 19 से मौत की संख्या को बावन सौ से थोड़ा अधिक रखा है। ब्रिटेन के शोध फर्म एयरफिनिटी ने बताया है कि क्षेत्रीय आंकड़ों के विश्लेषण से जानकारी मिली है कि वायरस से लाखों लोग प्रतिदिन संक्रमित हो रहे हैं और हजारों की संख्या में मृत्यु हो रही है। कंपनी के पूर्वानुमानित स्वास्थ्य विश्लेषण के अनुसार कोविड 19 संक्रमण इस सप्ताह चीन में चरम पर पहुंच जाएगा। प्रतिदिन 3.7 मिलियन मामले सामने आएंगे, जबकि 10 दिन बाद से हर दिन लगभग पच्चीस हजार लोगों की मौत चीन में होगी। Jharkhand के आदिवासियों ने निकाली पीएम, सीएम व विधायक की शव यात्रा। मधुबन पारसनाथ को तीर्थ क्षेत्र घोषित करने की दिशा में हाल में केंद्र व राज्य सरकार की ओर से की गई पहल के खिलाफ मंगलवार को मधुबन से पारसनाथ पर्वत तक आदिवासी मूलवासी ने जबरदस्त प्रदर्शन किया। मरांग बुरु सानवता सुसार बैसी व आदिवासी मूलवासी संघर्ष मोर्चा की अगुवाई में मरांग बुरु बचाओ जन आक्रोश रैली निकाली गई। सैकड़ों की संख्या में आदिवासी मूलवासी प्रदर्शनकारी अपने साथ पीएम नरेंद्र मोदी, Jharkhand के cm Hemant सोरेन व गिरिडीह के झामुमो विधायक सुदिव्य सोनू का पुतला भी दहन किए। बता दें, यह रैली सह शव यात्रा पर्वत के ऊपर दिसोम मांझी थान तक पहुंची। यही तीनों पुतलों का दहन किया गया। इसके पूर्व दिसोम मांझी थान में लोग माथा टेके। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज, प्रवासी मजदूरों को लाभ। वर्ष 2023 का पहला Jharkhand कैबिनेट की बैठक मंगलवार 10 जनवरी की शाम चार बजे Ranchi के प्रोजेक्ट भवन में शुरू है। बता दें, इस कैबिनेट की बैठक में कई अहम प्रस्ताव पर फैसले लिए जाएंगे। इसके तहत जहां प्रवासी मजदूरों की सामान्य मौत होने पर राज्य सरकार उनका शव लाने का खर्च वहन करेगी, वहीं विभिन्न योजनाओं का लाभ भी उनके परिजनों को देगी। इससे संबंधित प्रस्ताव 10 जनवरी को होने वाली कैबिनेट की बैठक में लाया जा रहा है। बताया गया है कि पूर्व में प्राकृतिक आपदा दुर्घटना की स्थिति में मृत प्रवासी श्रमिक के पार्थिव शरीर को पैतृक निवास स्थान लाने और आर्थिक मदद के लिए अंतर्राज्यीय प्रवासी मजदूर के सर्वेक्षण एवं पुनर्वास की योजना का लाभ परिजनों को मिलता था। अब इसमें संशोधन कर सामान्य मृत्यु की स्थिति में भी योजना का लाभ दिया जाएगा।
Jharkhand में नहीं थम रहा सर्दी का सितम। आज दूसरे दिन भी कांके का न्यूनतम तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। बता दें, यह साल का दूसरा सबसे ठंड दिन रहा। सुबह कांके के बड़े इलाके में पुआल के ऊपर बर्फीली चादर देखने को मिली। मौसम विज्ञान केंद्र कांके के वैज्ञानिकों ने बताया है कि कांके में कड़ाके की ठंड पड़ रही है और इसे देखते हुए गर्म कपड़े पहनकर घरों से बाहर निकलने की चेतावनी जारी की गई। हालाँकि कांके के अधिकतम तापमान में मंगलवार की सुबह बढ़ोतरी देखने को मिली है। कांके का मंगलवार को अधिकतम तापमान 19.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि हवा की गति 3.3 किलोमीटर प्रति घंटा रिकॉर्ड किए गए। वहीं Ranchi का न्यूनतम तापमान मंगलवार की सुबह 9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि अधिकतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। Jharkhand में फरवरी से खत्म हो जाएगा विद्युत संकट। Jharkhand में बिजली आपूर्ति बेहतर होने जा रही है। एक फरवरी से NTPC north Karanpura thermal power plant से राज्य को 150 मेगावाट बिजली मिलने लगेगी। गर्मी या सर्दी के साथ बिजली की एकाएक मांग बढ़ने की स्थिति में भी Jharkhand के लिए आपूर्ति सामान्य बना रखना आसान होगा। बता दें, नॉर्थ कर्णपुरा से Jharkhand बिजली वितरण निगम को केवल साढ़े तीन रुपये प्रति यूनिट की दर पर 150 मेगावाट बिजली मिलने लगेगी। जेबीवीएनएल कम दर पर बेहतर आपूर्ति कर सकेगा। हालाँकि यह स्थिति बनने में काफ़ी लंबा वक्त लगा। Jharkhand में बिजली की मांग 2200 से लेकर 2600 मेगावाट के बीच रहती है। Jharkhand में सूखा का आकलन शुरू, बानवे सौ पचास करोड़ की मदद। बारिश नहीं होने के कारण 2022 में Jharkhand को सूखे का सामना करना पड़ा। Jharkhand सरकार ने इसके लिए केंद्र सरकार से मदद की अपील की थी, जिसके बाद एक केंद्रीय टीम Ranchi पहुँची है, जो Jharkhand में सूखे से नुकसान का आकलन करेगी। इस टीम के साथ नेपाल हाउस में उच्च अधिकारियों की बैठक हुई, जहां Jharkhand सरकार ने भारत से करीब बानवे सौ पचास करोड़ रुपए की राहत पैकेज देने की मांग की। बता दें, Ranchi में सूखे का आकलन करने के लिए Jharkhand दौरे पर आई केंद्रीय टीम के साथ राज्य के आला अधिकारियों की बैठक हुई है। Ranchi में तेईस लाख की चोरी, बंद घर पर हाथ साफ। Ranchi में तेईस लाख की चोरी हुई है। अरगोड़ा थाना क्षेत्र में एक बंद मकान में चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। चोरों ने घर में रखे नगद और गहने की चोरी कर ली। मौके पर एफएसएल की टीम पहुँच चुकी है। पूरे मामले की जांच की जा रही है। बता दें, राजधानी में अरगोड़ा थाना क्षेत्र के हरमू हाउसिंग कॉलोनी में चोरी की एक बड़ी वारदात को अंजाम दिया गया। यहाँ के रहने वाले चंदन सिंह नाम के व्यक्ति के घर में अज्ञात चोरों के द्वारा अढ़ाई लाख रुपए नकद और तेईस लाख रुपए के जेवरात गायब कर दिए गए हैं। Ranchi के हरमू हाउसिंग कॉलोनी के एच एक सौ छियासठ किराने वाले चंदन कुमार सिंह ने बताया है कि उनके बड़े भाई जो भोपाल में रहते हैं, उनकी बेटी की शादी हजारीबाग में होनी तय थी। वहीं तीस जनवरी को शादी है। भाई के कहने पर ही पूरा परिवार कई दिनों से शादी की खरीदारी में व्यस्त था।
क्रिमिनल वेरिफिकेशन मॉड्यूल तैयार कर रही सीआईडी। अपराधियों से निपटने के लिए सीआईडी क्रिमिनल वेरिफिकेशन मॉड्यूल तैयार कर रही है। सीआईडी का यह पायलट प्रोजेक्ट सफल हुआ तो फिर उसे पूरे Jharkhand में लागू किया जाएगा। इसके तहत अपराधियों के बारे में 40 बिंदुओं पर जानकारी इकट्ठा की जानी है। Jharkhand सीआईडी की टीम अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए एक कारगर रणनीति पर काम कर रही है। सीआईडी क्रिमिनल वेरिफिकेशन मॉड्यूल तैयार कर रही है। इस मॉड्यूल में कुल 40 बिंदुओं पर अपराधियों के बारे में पुलिस को जानकारी इकट्ठा करना है। 40 बिंदुओं में अपराधी से संबंधित सभी विवरण शामिल रहेंगे, यहाँ तक कि अपराधी कौन कौन सा नशा करता है और किस दुकान से उसकी खरीदारी करता है वह भी। अमेरिका का दूल्हा बनकर Ranchi के लड़की से सात लाख रुपए की ठगी। Ranchi की एक लड़की के साथ सात लाख रुपए की साइबर ठगी हुई है। लड़की को शादी के नाम पर ठगी का शिकार बनाया गया। युवक ने झांसा दिया था कि वह अमेरिका में डॉक्टर है। फिलहाल इस मामले में पुलिस छानबीन कर रही है। बता दें, मैरिज साइट के जरिए अपने लिए बेहतर लड़का तलाश कर रही Ranchi की एक युवती ठगी का शिकार हुई है। अमेरिका में डॉक्टर होने का झांसा देकर एक शख्स ने Ranchi के युवती से सात लाख रुपए की ठगी कर ली। Ranchi के साइबर थाने में युवती ने ठगी को लेकर प्राथमिकी दर्ज कराई है। नवोदय विद्यालय में छात्र की हत्या मामला। Jharkhand के गोड्डा जिला स्थित जवाहर नवोदय विद्यालय में नौवीं के छात्र अमन की संदेहास्पद परिस्थितियों में मौत हो गई। इकतीस दिसंबर से एक जनवरी के दरमियान अमन को बेहोशी की हालत में अस्पताल से लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। आरंभिक पूछताछ में स्कूल प्रबंधन ने घटना से दो तीन दिन पहले से छात्र के बीमार होने और बाथरूम में गिर जाने से मौत की बात कही थी, लेकिन महगामा पुलिस के छानबीन में ये बात झूठी साबित हुई है। महगामा पुलिस ने 6 जनवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि अमन की मौत मारपीट की वजह से हुई थी। पुलिस का कहना है कि 31 दिसंबर से 1 जनवरी की रात शराब पीने को लेकर हुए विवाद में बारहवीं के दो छात्रों ने अमन की पिटाई की थी। Ranchi की पहाड़ी मंदिर के अस्तित्व पर संकट। राजधानी की ऐतिहासिक प्रसिद्ध पहाड़ी मंदिर की पहाड़ी अनियोजित निर्माण कार्य का बोझ उठा नहीं पा रही है। पहाड़ जगह जगह से दरक रहा है। यहाँ की मिट्टी धंस रही है, जिसे आने वाले खतरे का संकेत कहा जा सकता है। बता दें, मुख्य पहाड़ी मंदिर के नीचे की मिट्टी भी धंस गई है, जिससे दीवार की दरार दिन प्रतिदिन चौड़ी हो रही है। मंदिर की सीढ़ियाँ भी दरक दरक कर टूटने के कगार पर पहुँच चुकी है। कई जगह प्लास्टर उखड़ रहे हैं। दरार न बढ़े इसको लेकर कई बार कंक्रीट से साटा गया, लेकिन यह जुगाड़ काम नहीं आ रहा है। पारसनाथ को लेकर अनशन पर बैठेंगे लोबिन हेम्ब्रम। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने Jharkhand सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए कहा है कि सरकार जैन धर्मावलंबियों के तीर्थ स्थल पारसनाथ पहाड़ को मरांग बुरु स्थल के रूप में घोषित करे। सरकार अगर 25 जनवरी तक इसे मरांग बुरु स्थल घोषित नहीं करती है तो वह 30 जनवरी को उलिहातू व 2 फरवरी को सिद्धू कान्हू के जन्म स्थली भोगनाडीह में अनशन पर बैठेंगे।
Jharkhand के छात्रों को कम ब्याज दर पर एजुकेशन लोन मिलने की उम्मीद। फरवरी माह में आम बजट है, इसको लेकर हर वर्ग के लोगों की निगाहें केंद्र सरकार की ओर टिकी हुई है। विद्यार्थी भी कम ब्याज दर पर एजुकेशन लोन मिलने की मांग करने लगे हैं। विद्यार्थियों को सस्ते दर पर एजुकेशन लोन मिलने और पढ़ाई पूरी करने के बाद रोजगार की व्यवस्था की मांग करने लगे हैं। रांची यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज के विद्यार्थियों समेत संस्थान के निदेशक ने भी आम बजट पर अपनी राय रखी है। गिरिडीह में आदिवासियों की उमड़ी भीड़। गिरिडीह में महाजुटान कार्यक्रम शुरू हो गया है। सैकड़ों की संख्या में लोगों ने मधुबन बाजार में जुलूस निकाली है। Jharkhand सरकार और केंद्र सरकार के खिलाफ नारे लगाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि आदिवासियों के वोट का दुरुपयोग करना बंद करो। पारसनाथ महाजुटान कार्यक्रम में हजारों की संख्या में लोग शामिल हुए हैं। पारंपरिक हथियार के साथ लोग पारसनाथ पर्वत की चढ़ाई भी कर रहे हैं। साथ ही केंद्र सरकार और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी कर रहे हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.